Hello everyone, welcome to my channel. आपने वो कहावत तो सुनी ही होगी, समय से पहले और किस्मत से ज़्यादा ना किसी को कभी कुछ मिला है, ना ही मिलने वाला है और ना ही मिलता है, क्योंकि हर चीज़ का कैलकुलेशन कब किस समय पर कौन सी घटना घटित होगी, इस पूरे ब्रह्मांड में हर एक का एक कैलकुलेशन होता है और उसी कैलकुलेशन के अकॉर्डिंग ईश्वर अपना कार्य पूर्ण करते हैं। Kalki Avatar का जन्म भी इस युग में यानी कलयुग में होना निश्चित है। ये हमारे और आपके लिए ऐसा कलयुग है जिसमें हमने जन्म लिया और बहुत सारी ऐसी घटनाओं को हम अपनी आँखों के सामने होता हुआ देख रहे हैं जिसे हमने कभी न देखा न जाना। लेकिन Kalki Avatar के लिए ये कलयुग कोई नया नहीं है। उन्हें वो साइकिल पूर्ण करना है जिसके लिए उनका जन्म हुआ है। ट्वेंटी एट्थ कलयुग, जैसा कि मैंने पहले भी बताया है, ये चल रहा है, यानी 27 बार Kalki Avatar इस धरती पर आकर जा चुके हैं। सीरीज में चार युगों में धरती पर पूरे समय को बांट दिया गया है, सतयुग, त्रेता युग, द्वापर युग और कलयुग। और हर युग में एक अवतार आते हैं, मानव शरीर में जन्म लेते हैं, जो विष्णु भगवान ही होते हैं, लेकिन नाम उनका अलग-अलग होता है। और धर्म की स्थापना करके सत्य की राह पर लोगों को ले चलकर और प्रकृति का सुंदर रूप फिर से स्थापित करके सब कुछ सही ढंग से करके वापस अपने बैकुंठ लौट जाते हैं। Kalki Avatar का अराइवल कलयुग में कैसे बिफोर टाइम हो सकता है? क्योंकि मेरे एक व्यूअर ने क्वेश्चन किया, उनके मन में डाउट था कि Kalki Avatar का जन्म क्या आपको नहीं लगता, यानी मुझे नहीं लगता कि सब कोई जल्दी बोल रहा है, क्योंकि मैं कहती हूँ कि Kalki Avatar का जन्म हो चुका है, सिर्फ मैं ही नहीं, काफ़ी लोग अब ये मानने लगे हैं कि हाँ, Kalki Avatar का जन्म हो चुका है, जिसे मैंने काफ़ी पहले अपने वीडियो के द्वारा आप लोगों तक पहुंचा दिया था मैसेज।
लेकिन आज भी बहुत लोगों के मन में डाउट है। वो डाउट इसलिए है क्योंकि एक और धारणा लोगों के मन में बनी हुई है कि इस डिकेड के ख़त्म होते ही या इस डिकेड के बीच में ही सतयुग की स्थापना भी हो जाएगी और Kalki Avatar का काम भी पूर्ण हो जाएगा। इसलिए लोगों के मन में ये डाउट है कि क्या Kalki Avatar का अराइवल बिफोर टाइम हो गया है या वो राइट टाइम पर आए हैं। आज यही डिटेल्स मैं देने जा रही हूँ आपको अपने वीडियो के द्वारा। कलयुग, सतयुग, त्रेतायुग या द्वापर युग, आप जिस किसी युग का नाम ले लीजिए, हर युग में क्या होना है, कितने समय तक वो चलेगा युग, और किस किस समय पर कौन कौन सी घटनाएँ होने वाली हैं, ये भले ही इंसान को पता नहीं रहती हैं, लेकिन जो अवतार यानी विष्णु भगवान जिस रूप में आते हैं उनके पास पूरी तरह से उस युग का बैलेंस शीट तैयार रहता है। यानी कब कहाँ किस तरह से उन्हें परफॉर्म करना है, ये सारी बातें उन्हें पहले से ही तैयारी उनकी करवा दी जाती है। कलयुग में अभी खत्म होने में जो घोर कलयुग चल रहा है, काफ़ी समय बाकी है। इस डिकेट के बाद अगर आप लोगों को लग रहा है कि Kalki Avatar का रोल खत्म हो जाएगा, ज़रा सोचिए कैसे इतनी जल्दी Kalki Avatar का रोल खत्म हो जाएगा, जब तक कि सारी आत्माएँ अवेकनिंग की राह पर नहीं चल पड़ेंगी। सारी यानी वो सारी आत्माएँ जिन्हें कि जाना है सतयुग की ओर, तो क्या वो आत्माएँ इतनी जल्दी चल पड़ेंगी अवेकनिंग की राह पर? क्या उन लोगों को जिन्होंने बुरे कर्म किए हैं इस डिकेड के अंदर ही उनके कर्मों का हिसाब किताब Kalki Avatar कर देंगे? नहीं। अभी तो बहुत सारी चीज़ें मनुष्यों को सिखलानी भी है, दिखलानी भी है और पढ़ानी भी है, क्योंकि मनुष्य ने अपने कुकृत्यों के द्वारा घोर कलयुग में ऐसे ऐसे अपराध किए हैं, प्रकृति के साथ खिलवाड़ किया है कि उनको उनके ही किए का नतीजा अभी भुगतना बाकी है। तो बिफोर टाइम कभी भी अवतार जन्म नहीं लेते हैं, क्योंकि राइट टाइम पर राइट डिसीजन लेना ही उनकी खासियत होती है। ब्रह्मांड में कोई भी घटना अचानक से नहीं होती है। हमें और आपको लगता है कि ये कैसे हो गया अचानक से, अचानक से कुछ भी नहीं होता। युगों युगों से पूरे ब्रह्मांड में यही बातें चलती चली आ रही हैं। हर युग में, जिस युग में जिस अवतार को जन्म लेना होता है, वो इन टाइम आते हैं, अपना काम खत्म करते हैं और चले जाते हैं। ना ही बिफोर टाइम और ना ही आफ्टर, यानी राइट टाइम में ही उनका अराइवल भी होता है और उनका डिपार्चर भी इस दुनिया से हो जाता है, क्योंकि जो आया है वो जाएगा ही। तो अवतार मानव शरीर में आते भी हैं और चले भी जाते हैं। उनका आना और जाना दोनों राइट टाइम पर होता है। तो युग खत्म होने में अभी बहुत समय बाकी है, उतना ही समय लेंगे Kalki Avatar भी अपने मिशन को कंप्लीट करने के लिए। युग परिवर्तन का कार्य इतना आसान नहीं है जितना हम इंसान समझते हैं। हमें लगता है वो तो अवतार हैं, उनके पास बहुत सारी खासियत है, बहुत सारी क्वालिटीज़ हैं, सब कुछ वो एक दिन में करके ख़त्म कर देंगे। हमारे और आपके लिए जो बातें समझनी आसान नहीं है, हम जिसे अपनी आँखों से आसान समझ लेते हैं, वास्तव में वो बातें आसान नहीं होती हैं। तो Kalki Avatar बिल्कुल राइट टाइम पर उनका अराइवल हुआ है। डिपार्चर अभी बहुत समय है, क्योंकि घोर कलयुग भी खत्म होने में अभी समय लगेगा, क्योंकि अपराध जो अभी बढ़ रहे हैं आगे और बढ़ते चले जाएंगे और इसी चक्कर में उन आत्माओं को पनिशमेंट भी मिलती जाएगी जो कि अपराध के, अपराध करके छिपे हुए हैं, आज भी बाहर नहीं आ रहे हैं। घोर कलयुग में ऐसी ऐसी घटनाएं लोगों के सामने आएंगी कि लोग दांतों तले उंगलियां दबाएंगे कि क्या ऐसा भी हो सकता है, सब लोग पूछेंगे। तो ये शंका अपने मन से निकाल दीजिए। व्यूअर के मन में अगर ये प्रश्न है कि अभी युग खत्म होने में तो बहुत टाइम है, तो हाँ अभी टाइम है, लेकिन इतना भी नहीं जितना आप लोग समझ रहे हैं। 4,32,000 उतना भी टाइम नहीं है, लेकिन समय है। इस डिकेड के बाद ही Kalki Avatar का रोल खत्म हो जाएगा। अगर आप ऐसा सोचते हैं तो ये आपकी सोच है, मेरी नहीं। मेरी सोच आपसे भिन्न है। Kalki Avatar का रोल, उनका मिशन, युग परिवर्तन का कार्य इतना आसान नहीं है और जितना हम लोग इजी वे में देख रहे हैं या समझ रहे हैं उतना नहीं है। जब तक जो उनका मिशन है, जो उनका मेन है, एम है, जो उनका मेन एम कि आत्मा को परिचित करवाना, वास्तव में उसका जन्म इस पृथ्वी पर क्यों होता है और क्या है उसकी अपनी खासियत, जिसे वो भूल चुकी है। मानव आज इंसानियत भूल चुका है। जब तक मानव धर्म मानव को नहीं सिखला देते Kalki Avatar, तब तक ना उनका मिशन कंप्लीट, ना युग परिवर्तन का काम कंप्लीट, ना ही उनका aim complete. Thank you very much for watching my video.